बीजेपी अपनी नीतियों से बंचीत समाज को आगे बढ़ाना चाहती है जबकि कॉंग्रेस सिर्फ लूटना जानती है। कॉंग्रेस युवाओं को नशे की लत्मे तकेल कर उस पैसे से चुनाव लड़ना और जीतना चाहती है। हम केंद्र से माहराच्चा के किसानों के लिए पैसा भेचते से लेकिन महागाडी सरकार उसमें बंदर बाढ़ करके खा जाती थी। कॉंग्रेस ने हमाइसा किसानों का जीवन मुश्किल बनाया है। वो आज भी वही पुराना खेल खेल रही है। इसलिए कॉंग्रेस को पी-म किसान संबान निदी योजना पसंद नहीं आती। भाई और बहनों, बीजेपी अपनी नीतियों से बंचित समाज को आगे बढ़ाना चाहती है। जबकि कॉंग्रेस सिर्फ लूटना जानती है। कॉंग्रेस गरीब को गरीब बनाकर रखना चाहती है। कमजोर और गरीब भारत कॉंग्रेस को उसकी राजनीति को बहुत सूट करता है। इसलिए आप सभी को कॉंग्रेस से बहुत सावधान रह रहा है। आज कॉंग्रेस को पुरी तरह से अर्मन नक्षल का गिरो चला रहा है। कॉंग्रेस को लगता है कि अगर सब एक हो गए तो देश को बाटने का उनका एजन्डा फेल हो जाएगा। इसलिए हमें आपस में लड़वाना चाहते हैं। पुरा देश देख रहा है कॉंग्रेस के खतरनाक एजन्डों को विकात सपोर्ट किसका सपोर्ट मिल रहा है। जो लोग बारत को आगे बढ़ने से रोकना चाहते हैं। वो इन दिनों कॉंग्रेस के सब से करीबी दोस्त हैं। इसलिए समय एक होने का है हमारी एकता ही देश को बचाएगी। भाई और बेहनों मैं माहरास्टा के लोगों को कॉंग्रेस की एक और कर्तुत बताना चाहता हू आपने खबरों में देखा होगा अभी दिल्ली में हजारो करोड रुपे का ड्रेग्स पकड़ा गया। और देखिए दुख की बात इस ड्रेग्स रेकेड का मुख्य सरगना कौन निकला। कॉंग्रेस का एक नेता उसका मुख्य सरगना निकला। हमें इस खत्रे से सावधान लहना है और दूसरों को भी सावधान करना है। हमें साथ मिलकर ये लड़ाई जीतनी होगी। साथियों आज हमारी सरकार का हर निटी विक्सित भारत को समर्पित है। और विक्सित भारत का बहुत बड़ा आदार हमारे किसान है। किसानों को ससकता बढाने की जिसा में आज कई बड़े कदम उठाए गए है। आज 9200 किसान उत्पात संग एप्पियों देश को समर्पित किये गए है। अभी कृषी के लिए कई इंफ्रासेक्टर प्रजेक का भी लोकारपन हुआ है। इन से कृषी पातों के स्टोरेक, प्रोसेसिंग और प्रबंदर की च्छमता बढ़ेगी। यह सारे प्रयास किसानों की आए बढ़ाने में मदद करेंगे। वैसे यहां महराश्ट में तो किसानों को NDA सरकार में डबल फाइदा हो रहा है। एकनाजी सिंदे की सरकार ने किसानों का बिजली बिल भी जीरो कर दिया है। आमचा सेथ करना वीजे चे बिल मिलता है। त्यावर सुन्य लेले आने ना। साथियों महराश्ट के किसानों ने वीदर्प के किसानों ने कई दसकों तक बड़े संकटों का सामना किया। कॉंग्रेस और उसके साथियों की सरकारों ने किसानों को बदहाल और गरिब बनाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी थी। यहाँ जब तक महाअगाडी की सरकार थी उसके दो ही एजंडे थे पहला किसानों से जुड़ी परियोजनाओं को ठप करना, दूसरा इन परियोजनाओं के पैसे में प्रस्थाचार करना। हम केंद्र से महाराच्चा के किसानों के लिए पैसा भेचते थे लेकिन महाअगाडी सरकार उसमें बंदर बाढ़ करके खा जाती थी। कॉंग्रेस ने हमाइसा किसानों का जीवन मुश्किल बनाया है। वो आज भी वही पुराना खेल खेल रही है। कॉंग्रेस को पी म किसान सम्मान निदी योजना पसंद नहीं आती है। कॉंग्रेस योजना का मजाग उडाती है। किसानों को मिल रहे हैं पैसों का विरोध करती हैं क्योंकि किसानों के खातों में जा रहे हैं पैसों से उनको जो कमाई करनी चाहिए उनको जो कटकी करनी चाहिए प्रसाचार करना चाहिए उसका अवसर नहीं रहा है आज पडोसी राज करनाटका को देखिए जैसे महारास्ट में महायूति सरकार किसान सम्मान निति के साथ अलग से पैसे देती हैं ऐसे ही करणाटका में बीजेपी सरकार देती थी यहां करणाटका के मेरे कई लेकिन जैसे करनाटका में कॉंग्यस सरकार आई UNO Hist bentu iv सिंचाई परिआज में व्舒 onton al लिया करनाटका में कॉंग्रेसर में कीमत बढ़ा दी हर चुनाव से पहले करजमाभी का जूठा वादा कॉंग्रे का पसंद Jadi झाल झाल